स्वागत है आप सभी का एक नए वीडियो लेक्चर में। आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे Blind Literature Packet के बारे में, अंध साहित्य पैकेट। आपका जो अंध साहित्य पैकेट होता है इसका मैक्सिमम वेट बहुत इंपॉर्टेंट है, कौन सा सामान इसमें भेजा जा सकता है और कौन इसे भेज सकता है। तो यहाँ पे सबसे पहले हम करेंगे clause number 136, exemption from postal fees, डाक शुल्क में छूट। फ्री इसमें कौन कौन सी चीज़ें हैं? अगर फ्री सर्विसेज की बात करें तो Blind Literature Packet में पेमेंट ऑफ पोस्टेज, डाक भार के भुगतान के लिए आपसे कोई भी चार्जेस नहीं लिए जाएंगे। रजिस्ट्रेशन फीस इसमें नहीं लगेगी, एक्नॉलेजमेंट के लिए आपको कोई चार्जेस नहीं देने होंगे और आपकी fees for attested copy of receipt, रसीद की अटेस्टेड कॉपी अगर आप चाहते हैं तो उसके लिए भी आपको कोई चार्जेस देने की ज़रूरत नहीं होगी। तो ये सारी पोस्टल फी में आपको छूट मिल जाती है सिर्फ Blind Literature Packet के मामले में। यानी अगर आप Blind Literature Packet भेज रहे हैं तो आपको इन सब चीज़ों के लिए चार्जेस देने की कोई ज़रूरत नहीं रहेगी। उसके बाद है हमारे पास postage free Blind Literature Packet transmitted by surface route only. अब ऐसा आपका Blind Literature Packet जिसके ऊपर आपके ये सारे चार्जेस नहीं लिए गए हैं, ठीक है, जो फ्री है, जिसके ऊपर कोई भी आपसे चार्ज नहीं लिया है, उसको जब ट्रांसमिट किया जाएगा तो सिर्फ सरफेस रूट से ही किया जाएगा। If sent by air, अगर इसको बाई एयर इसका ट्रांसमिशन किया जाना है, air mail charges prescribed for packets has to be paid, तो आपके जो पैकेट्स के लिए निर्धारित एयर मेल चार्जेस हैं वो आपको इसके लिए भी पे करने पड़ेंगे, ठीक है। आपका जो Blind Literature Packet है हमने अभी कर लिया कि उसके लिए कोई चार्जेस आपके नहीं लिए जाते हैं, लेकिन जिस Blind Literature Packet के लिए आपके चार्जेस नहीं लिए गए हैं उसको सिर्फ बाई सरफेस रूट ही आपका ट्रांसमिशन मिलेगा। लेकिन अगर आपको उसको बाई एयर ट्रांसमिट करना है तो उसके लिए आपको जो आपके पैकेट्स के लिए निर्धारित एयर मेल चार्जेस हैं वो आपको Blind Literature Packet के लिए भी देने होंगे। तो आपको ध्यान रखना है सिर्फ एयर मेल सरचार्ज ही यहाँ पे Blind Literature Packet के ऊपर लगेंगे अगर उसका एयर ट्रांसमिशन किया जाना है। उसके बाद हमारे पास contents and conditions of posting, तो कौन कौन सी सामग्री आप Blind Literature Packet में भेज सकते हैं और इसको पोस्ट करने के लिए जो शर्तें हैं वो कौन कौन सी हैं। तो यहाँ पे papers of any kind, periodicals, books and letters to and from blind persons impressed in Braille, तो कोई भी किसी भी तरह के आप पेपर इसमें भेज सकते हैं। उसके बाद पत्रिकाएं या फिर किताबें या फिर कोई भी पत्र आप भेज सकते हैं, लेकिन कौन भेज सकता है या किसे भेजा जा सकता है तो सिर्फ ब्लाइंड पर्सन, ऐसे व्यक्ति जो देख नहीं सकते, आपके अंधे व्यक्ति भेजेंगे या फिर अंधे व्यक्तियों को यह भेजा जाएगा। और ये किसमें छपा होना चाहिए, ब्रेली भाषा में, ये एक लिपि होती है ब्रेली लिपि, इसमें ये छपा होना चाहिए। और अगर कंडीशंस की बात करें, not contain communication writing printing, तो इसमें कोई भी आपका जैसे ऑर्डिनरी टाइप में आप लेटर में कोई भी कम्युनिकेशन लिख के भेजते हैं, इस तरह से इसमें कोई भी संचार आपका नहीं होना चाहिए, ना ही वो रिटर्न होना चाहिए ना ही प्रिंटेड होना चाहिए एक्सेप्ट। लेकिन इसमें आपको रिटर्न या प्रिंटेड में लिखने के लिए छूट मिलती है, कौन कौन सी चीज़ें आप लिख सकते हैं। तो सबसे पहले आप टाइटल लिख सकते हैं, ठीक है, कौन सा टाइटल आप अगर बुक भेज रहे हैं तो उसका टाइटल हो सकता है, या आप उसमें जो भी सामग्री भेज रहे हैं उसका टाइटल हो सकता है। टेबल ऑफ कंटेंट्स, कौन कौन सी सामग्री उसमें भेज रहे हैं उसका टेबल एक हो सकता है। उसके बाद जैसे बुक्स या पीरियोडिकल्स आप भेज रहे हैं उनका टेबल हो सकता है।
इंस्ट्रक्शन इसमें हो सकती है कि कैसे इसको यूज़ करना है, ठीक है, क्योंकि ब्रेली लिपि में छपा हुआ है तो इसके लिए इंस्ट्रक्शन वगैरह हो सकती हैं। Label for return of packet, उसके बाद पैकेट को वापस करने के लिए एक लेबल हो सकता है। इसके अलावा उसके ऊपर कोई भी आप एक्स्ट्रा चीज़ नहीं लिख सकते हैं, ठीक है, कोई भी आपका रिटर्न कम्युनिकेशन संचार जो उसमें नहीं होना चाहिए। बेयर इंस्क्रिप्शन आउटसाइड, और इसके बाहर क्या इंस्क्रिप्शन आपकी होनी चाहिए, लिटरेचर फॉर ब्लाइंड, तो ये आपको उसके बाहर लिखना है, ठीक है। आपका जो भी Blind Literature Packet होगा उसके बाहर ये चीज़ लिखी जाएगी, लिटरेचर फॉर ब्लाइंड, अंधों के लिए साहित्य, ठीक है, Blind Literature Packet यानी कि अंध साहित्य पैकेट, तो यहाँ पे ये चीज़ जो है उसके बाहर लिखी जाएगी। Written printed name plus address of sender, उसके बाद प्रेषक का नाम हो सकता है, ठीक है, लिख के भी कर सकते हैं उसको, या फिर छपा हुआ भी बोल सकता है उसका नाम और address. Packet shall be posted without cover, ठीक है, या जो आपका Blind Literature Packet होगा इसको बिना कवर के पोस्ट किया जाना चाहिए, या फिर cover open at both hands, या फिर आपका ऐसा कवर यूज करना है जो दोनों तरफ से खुला हो। Easily removed for purpose of examination, आपका कवर जो है वो ऐसा होना चाहिए जिसको आसानी से जांच के लिए रिमूव किया जा सके। और यहाँ पे मैक्सिमम वेट की अगर बात करें, अधिकतम भार की अगर बात करें तो सेवन किलोग्राम से। अब देखिए आपका जो Blind Literature Packet है सात किलोग्राम तक इसके ऊपर आपसे कोई भी चार्जेस नहीं लिए जाएंगे सिवाय एयर सरचार्जेस के। साइज और लिमिट्स की बात करें तो हमने जैसे क्लोज नंबर 124 में पैकेट्स के लिए किया था तो सेम इसके लिए भी अप्लाई होती है। तो मान ली आपने अगर पैकेट्स का याद कर लिया तो आपके यहाँ पे पीरियोडिकल्स वाला भी हो जाएगा, उसके बाद आपके ये Blind Literature Packet वाला भी हो जाएगा, तो ये सारे आपके आसानी से याद हो जाएंगे क्योंकि ये सारे सेम हैं। उसके बाद है penalty for breach of condition, अगर शर्तों का उल्लंघन किया जाता है तो कितने चार्जेस आपसे लिए जाएंगे। Charged on delivery with letter और parcel postage whichever is less, ठीक है, आपसे लेटर या फिर पार्सल पोस्टेज चार्जेस लिए जाएंगे, यानी कि इन दोनों के ऊपर जितने भी चार्जेस बनते हैं उसके हिसाब से आपसे चार्जेस लिए जाएंगे। देखा जाएगा कि दोनों में से किसके कम है वही आपको देने पड़ेंगे। उसके बाद आपका आता है रजिस्टर्ड न्यूज़पेपर, पंजीकृत समाचार पत्र। डेफिनेशन की अगर बात करें, definition given in post office act of newspapers, तो post office act of newspapers में आपको रजिस्टर्ड न्यूज़पेपर की डेफिनेशन दी गई है। और डेफिनेशन क्या है इसकी, एवरी पब्लिकेशन, आपका हर एक प्रकाशन जिसमें कंसिस्टिंग होली और in a great part of political other news current topic with और विदाउट एडवर्टाइजमेंट। तो इसमें आपका बोला गया है कि आपके जो पूरी तरह से, ठीक है, आपका जो प्रकाशन रहेगा उसमें पूरी तरह से या उसके कुछ एक हिस्से में आपका क्या रहेगा, पॉलिटिकल राजनीतिक या फिर दूसरी न्यूज़ उसमें हो सकती है, या फिर करंट टॉपिक उसमें हो सकते हैं, और साथ में आपकी एडवर्टाइजमेंट भी हो सकती है या बिना एडवर्टाइजमेंट के ये हो सकता है, ठीक है। तो ऐसा प्रकाशन जिसमें आपका पूरी तरह से या उसके बड़े हिस्से में आपकी राजनीतिक या फिर दूसरी या फिर आपके करंट टॉपिक हो जिसमें आपकी एडवर्टाइजमेंट भी साथ में हो या बिना एडवर्टाइजमेंट के भी ये हो सकती है, ठीक है, तो उसको क्या कहा जाएगा, आपका रजिस्टर्ड न्यूज़पेपर कहा जाएगा।
उसके बाद हमारे पास कंडीशंस की अगर बात करें, कैसे आप इसको भेजेंगे और कैसे ये पब्लिश किया जाएगा। Published in large numbers at intervals of not more than 31 days, तो इसको बड़ी संख्या में 31 दिन के अंतराल के भीतर प्रकाशित करना होता है। बोनाफाइड लिस्ट ऑफ सब्सक्राइबर्स, अब इसके जितने भी किस किस को ये भेजा जाएगा, ठीक है, ऐसे नहीं कि बिना अपनी मर्जी से हर बार अलग अलग व्यक्ति को भेजा जाएगा। तो इसकी जो सूची होगी कि किन किन व्यक्तियों को ये भेजा जाएगा वो पहले से ही बोनाफाइड होगी, प्रमाणित सूची होगी सब्सक्राइबर्स की। Bearing same date of newspaper and transmission, तो देखिए आपके जो ट्रांसमिशन डेट रहेगी यानी कि किस दिन आप उसको पोस्ट कर रहे हैं और न्यूज़पेपर भी उसी दिन का होना चाहिए, यानी कि दोनों की डेट जो है वो सेम होनी चाहिए। आपके न्यूज़पेपर के ऊपर अगर एक एक दो हज़ार बीस है तो आपके ट्रांसमिशन की डेट भी एक एक दो हज़ार बीस होनी चाहिए, ये आपको ध्यान रखना है, ठीक है। उसके बाद रजिस्टर्ड न्यूज़पेपर विद, अगर आपका रजिस्टर्ड न्यूज़पेपर पंजीकृत समाचार पत्र अगर उसके साथ आप क्या करते हैं, advertisement sheet printed for advertiser, तो एडवर्टाइजर के लिए अगर आप उसके साथ कोई भी विज्ञापन की शीट लगा देते हैं, ठीक है, रजिस्टर्ड न्यूज़पेपर के साथ। उसके बाद है prospectus with application form attached, उसके बाद आपने उसके साथ प्रोस्पेक्टस लगा दिया और एप्लीकेशन फॉर्म लगा दिया उसके साथ, या फिर उसके बाद पर्सनल इंक्वायरी फॉर्म उसके साथ लगा दी है। पर्सनल कम्युनिकेशन है आपका, कोई निजी संचार उसमें आपने रजिस्टर्ड न्यूज़पेपर के साथ लगा दिया है, तो ऐसी सभी स्थितियों में, ठीक है, अगर आप उसके साथ ये सारी चीज़ों में से कुछ भी कर देते हैं तो उसे बुक पैकेट की तरह ट्रीट किया जाएगा। उसके बाद है हमारे पास conditions, newspaper registered with office of superintendent और senior superintendent of post office in which it is to be published and posted. तो जिस भी कार्यालय में, ठीक है, जिस भी डिवीजन में आपका जो न्यूज़पेपर है वो पब्लिश होगा या पोस्ट होगा, वहां का जो सुपरिटेंडेंट या सीनियर सुपरिटेंडेंट होगा उसके कार्यालय में आपको ये रजिस्टर करवाना है। आपका जो न्यूज़पेपर है वो इसके कार्यालय के साथ रजिस्टर होना चाहिए, पंजीकृत होना चाहिए। And shall be transmitted at concessional rates during registration period. और इस रजिस्ट्रेशन पीरियड के दौरान, ठीक है, आपके जो सुपरिटेंडेंट या सीनियर सुपरिटेंडेंट के कार्यालय के साथ जो रजिस्ट्रेशन पीरियड रहेगा उस रजिस्ट्रेशन पीरियड के साथ आपको इसकी पोस्टेज चार्जेस में छूट मिलेगी, कंसेशन मिलेगा। फॉर रजिस्ट्रेशन, अब रजिस्ट्रेशन करने के लिए आपको क्या क्या करना होगा, form prescribed by director general and accompanied by, अब आपका जो फॉर्म है रजिस्ट्रेशन के लिए, पंजीकरण के लिए, वो किसके द्वारा निर्धारित किया जाएगा, डायरेक्टर जनरल के द्वारा उसे निर्धारित किया जाएगा। अब इसके साथ आपको जब भी आपको रजिस्ट्रेशन करवानी है तो उसके लिए आपको कौन-कौन सी चीजें साथ में देनी होंगी फॉर्म के साथ। Two copies latest issue of newspaper, तो लेटेस्ट इशू वाले न्यूज़पेपर की आपको दो कॉपीज देनी होंगी। उसके बाद है सर्टिफिकेट फ्रॉम डिस्ट्रिक्ट प्रेसिडेंसी और sub divisional magistrate local jurisdiction. उसके बाद आपको एक सर्टिफिकेट देना होगा जो डिस्ट्रिक्ट प्रेसिडेंसी या फिर सब डिविजनल मैजिस्ट्रेट के द्वारा दिया जाएगा, जिसमें डिक्लेरेशन रहेगी। और कैसे डिक्लेरेशन दी जाएगी? By section 5 of press and registration book act 1867। तो आपका press and registration book act 1867 के सेक्शन 5 के द्वारा उसको डिक्लेयर किया जाएगा। किसके द्वारा? आपके डिस्ट्रिक्ट प्रेसिडेंसी या फिर सब डिविजनल मैजिस्ट्रेट के द्वारा। वो आपको सर्टिफिकेट उसके साथ लगाना है। उसके बाद हमारे पास full postage shall be prepaid unless newspaper exempted from prepayment of postage. और आपको न्यूज़पेपर के लिए उसके जो भी पोस्टेज चार्जेस होंगे उनके लिए आपको पूरा भुगतान करना पड़ेगा, जब तक कि आपको पूरा भुगतान में डाक भार के पूरा भुगतान की सुविधा नहीं मिल जाती है, ठीक है। जब तक उसके लिए आपको छूट नहीं है तब तक आपको ये सारे चार्जेस जो हैं वो प्री पे करने पड़ेंगे। Newspaper shall bear in any convenient place either first और लास्ट पेज the word registered. उसके बाद है न्यूज़पेपर के किसी भी कन्वीनियंट प्लेस के ऊपर, ठीक है, जहां पर भी आपको सही लगे, या फिर उसके पहले या फिर लास्ट पेज के ऊपर आपका ये वर्ड लिखा होना चाहिए registered, followed by registration number. उसके बाद आपका रजिस्ट्रेशन नंबर आएगा, ठीक है, पहले आपका रजिस्टर्ड ये वर्ड लिखा होगा, उसके बाद रजिस्ट्रेशन नंबर आपका आएगा। उसका नंबर असाइंड बाय सुपरिटेंडेंट और senior superintendent of post office. तो यहाँ पे हमने किया पहले कि आपका जो न्यूज़पेपर है वो किसके साथ आपका रजिस्टर होना चाहिए, सुपरिटेंडेंट या सीनियर सुपरिटेंडेंट जो भी होगा कार्यालय का, उसके वो कार्यालय में वो रजिस्टर होना चाहिए, पंजीकृत होना चाहिए। और जब पंजीकरण वहां पर करवाते हैं तो वो रजिस्ट्रेशन नंबर देते हैं, वो रजिस्ट्रेशन नंबर यहाँ पे आपका जो है रजिस्टर्ड वर्ड के बाद लिखा होना चाहिए। डेट और डे स्पेसिफाइड बाय, अब कौन कौन से डे या फिर डेट्स को आप उसको पोस्ट कर सकते हैं, क्योंकि एक मंथ में आपको दिया जा सकता है कि आप इस डेट को या फिर इस डे को पोस्ट इसको कर सकते हैं, तो वो किसके द्वारा निर्धारित किया जाएगा, सुपरिटेंडेंट या फिर senior superintendent time registering the newspaper. तो जब भी न्यूज़पेपर को रजिस्टर किया जाता है तभी सुपरिटेंडेंट या सीनियर सुपरिटेंडेंट इस चीज़ को निर्धारित करता है। If any desire of change in specified day और डेट्स ऑफ पोस्टिंग, अगर आपको जो निर्धारित दिए गए हैं, ठीक है, जो भी दिन या फिर डेट निर्धारित की है उसमें अगर आपको कोई भी चेंज करनी है, ठीक है, तो उसके लिए clear notice of 3 days given to post master. तो इसके लिए आपको पोस्ट मास्टर को 3 दिन की क्या देनी पड़ेगी, 3 दिन पहले आपको सूचना इसकी देनी होगी। Notice of 3 days may be waived by superintendent या सीनियर सुपरिटेंडेंट। और ये जो आपका नोटिस रहेगा 3 डे वाला, 3 डे वाला, तो ये किसके द्वारा इसको इनकार किया जा सकता है, वेव किया जा सकता है, सुपरिटेंडेंट या सीनियर सुपरिटेंडेंट इसके लिए इनकार भी कर सकता है। Every copy bundle of newspaper shall be posted without a wrapper. तो आपके जितने भी न्यूज़पेपर होंगे या बंडल्स होंगे आप इनको बिना रैपर के पोस्ट करेंगे, ठीक है, इनको किसी भी रैपर के अंदर एनक्लोज करके इनको पोस्ट नहीं किया जाएगा। Wrapper open at both ends unfastened envelope, या फिर आपका जो रैपर होगा वो दोनों तरफ से खुला होगा या फिर अनफास्टेंड यानी कि बंधा हुआ लिफाफा वो नहीं होना चाहिए।
After publication no word printed on cover और अपॉन the cover. Publication के बाद, प्रकाशन के बाद कवर के ऊपर कोई भी वर्ड्स को प्रिंट नहीं किया जाएगा, ठीक है, उसके ऊपर कोई भी चीज़ आप प्रिंट नहीं करेंगे। नोट एनी राइटिंग, ना ही कुछ लिखेंगे और ना ही उसके ऊपर कोई मार्क जो आप बना सकते हैं। एक्सेप्ट इसमें आपको कौन कौन सी शूट मिलती है, क्या क्या चीज़ें आप लिख सकते हैं। Name plus address of addressee, प्राप्तकर्ता का नाम या पता हो सकता है, ठीक है। इसके अलावा आप कोई और चीज़ एक्स्ट्रा नहीं लिखेंगे। इन केस ऑफ पैकेट्स, अगर आप पैकेट भेज रहे हैं, ठीक है, एक आप सिंगल कॉपी जब भेजते हैं तो उसकी बात अलग होती है, लेकिन जब आप पैकेट भेजते हैं जिसमें आपके एक से ज़्यादा न्यूज़पेपर होते हैं, containing more than one copy of newspaper, तो ऐसे पैकेट जिसमें आपके न्यूज़पेपर के एक से ज़्यादा कॉपी हो, ठीक है, तो क्या किया जाएगा, नंबर ऑफ कॉपीज, तो कितनी कॉपीज आप भेज रहे हैं ये चीज़ आप लिख सकते हैं। If desired subscribers number allow, अगर आप चाहते हैं तो सब्सक्राइबर जो है उनके नंबर लिखे जा सकते हैं। Name plus address of addressee and sender, उसके बाद प्राप्तकर्ता का या फिर प्रेषक का जो नाम या पता वो लिखा जा सकता है। For reference to any place in a newspaper, तो न्यूज़पेपर में किसी भी जगह के रेफरेंस के लिए, ठीक है, अगर आप चाहते हैं कि किसी पेज के ऊपर कोई चीज़ रेफर करना, तो impression of stamp seal contain word, तो उसके ऊपर एक आप स्टैंप लगा सकते हैं या सील लगा सकते हैं जिसके ऊपर क्या लिखा होगा, मार्क्ड कॉपी लिखा होगा। प्रेस, उसके बाद आपके press packets addressed to railway book stalls और recognised agents online to be delivered direct from mail van. उसके बाद आपके ऐसे प्रेस पैकेट्स जो आपके रेलवे बुक स्टॉल्स को, ठीक है, ऐसे बुक स्टॉल जो रेलवे स्टेशन पर हो या फिर आपकी जो रेलवे लाइंस होती हैं वहाँ पर जो रिकॉग्नाइज्ड एजेंट होते हैं, आपके प्रमाणित एजेंट जो होंगे उनके लिए अगर कोई कॉपीज हैं या फिर पैकेट्स हैं रजिस्टर्ड न्यूज़पेपर्स के, तो to be delivered direct from mail van, तो उन्हें मेल वैन से डायरेक्ट वितरित कर दिया जाएगा। New no paper thing enclose in और ऑन विद न्यूज़पेपर, तो आपके कोई भी पेपर या फिर कोई भी एक्स्ट्रा चीज़ आपके न्यूज़पेपर के साथ नहीं होनी चाहिए या उसके अंदर भी नहीं होनी चाहिए, जैसे हमने पहले किया कि उसके साथ आप कोई भी डॉक्यूमेंट एक्स्ट्रा या पर्सनल कम्युनिकेशन, प्रोस्पेक्टस वगैरह ये सारी चीज़ें लगा के उसके साथ नहीं भेजेंगे, नहीं तो उसको क्या किया जाएगा, आपका बुक पैकेट माना जाएगा। Registration number not printed on wrapper, आपका जो रजिस्ट्रेशन नंबर आपको सुपरिटेंडेंट या सीनियर सुपरिटेंडेंट के कार्यालय में रजिस्ट्रेशन के बाद जो दिया जाएगा वो आप रैपर के ऊपर प्रिंट नहीं करेंगे, उसे सिर्फ न्यूज़पेपर के ऊपर प्रिंट किया जाएगा। फर्स्ट रजिस्ट्रेशन जो आप करवाएँगे remain in force till thirty first December of calendar year, पहली जो पंजीकरण आपका रहेगा वो कैलेंडर वर्ष के थर्टी फर्स्ट दिसंबर यानी इकतीस दिसंबर तक ही वो रहेगा, उसके बाद वो एक्सपायर हो जाएगा। एवरी सब्सीक्वेंट रिन्यूएबल और रजिस्ट्रेशन, उसके बाद आपके प्रत्येक जो भी आप उसके बाद की रजिस्ट्रेशन करवाएँगे, पंजीकरण करवाएँगे, remain in force for one calendar year, तो वो वन एक कैलेंडर वर्ष के लिए आपका रहेगा। प्रोसीजर फॉर रजिस्ट्रेशन, पंजीकरण करने के लिए क्या प्रोसीजर रहेगा, प्रोप्रिएटर, मैनेजर या फिर पब्लिशर, जो भी आपका मालिक होगा न्यूज़पेपर का, उसके बाद मैनेजर या फिर जो प्रकाशक होगा, Should address the head of division, तो वो किसे संबोधित करेगा? वो हेड ऑफ डिवीजन को, आपका सुपरिटेंडेंट या सीनियर सुपरिटेंडेंट को इस चीज़ के लिए संबोधित करेगा। In which newspaper is to be published, तो जहां पर भी आपका न्यूज़पेपर पब्लिश होगा वहां का जो सुपरिटेंडेंट या सीनियर सुपरिटेंडेंट होगा उसको संबोधित किया जाएगा प्रोप्रिएटर यानी कि मालिक के द्वारा, मैनेजर या फिर पब्लिशर के द्वारा। Furnish information in printed form, application enquired by post office and return forwarding a copy of newspaper. तो उसमें एक क्या रहेगा, एक एप्लीकेशन रहेगी, साथ में जितनी भी इंफॉर्मेशन पोस्ट ऑफिस को चाहिए वो उसके साथ दी जाएगी और साथ में आपकी रजिस्टर्ड न्यूज़पेपर की कॉपी भेजी जाएगी। Head of division receive application plus copy of newspaper. आपका हेड ऑफ डिवीजन जो होगा, सुपरिटेंडेंट या सीनियर सुपरिटेंडेंट, वो एप्लीकेशन को रिसीव करेगा, उसको प्राप्त करेगा, विद उसके जो न्यूज़पेपर होगा उसकी कॉपी भी उसको साथ में प्राप्त होगी। Head of division satisfy himself cross check all rules, वो सारे रूल्स को चेक करेगा कि वो फॉलो करता है या नहीं, और वो खुद को इस चीज़ के लिए सेटिस्फाई करेगा। When application accepted, जब एप्लीकेशन को एक्सेप्ट कर लिया जाएगा, head of division assign registration number, तो आपका हेड ऑफ डिवीजन जो होगा वो एक रजिस्ट्रेशन नंबर, पंजीकरण संख्या जो है वो दे देगा। With initial letters of postal circle prefixed, तो इसके जो इनिशियल लेटर्स रहेंगे उसमें क्या रहेगा, पोस्टल सर्कल प्रीफिक्स रहेगा। Communicate this number to proprietor, manager या फिर पब्लिशर, उसके बाद जो भी होगा, ठीक है, मैनेजर होगा, पब्लिशर या फिर उसका मालिक जो भी होगा उसको ये नंबर जो होगा वो बता दिया जाएगा। Post office where, uh, newspaper is to be published, और जहां पे उसको भी ये बताएगा, बताया जाएगा जहां पे ये न्यूज़पेपर जो है पब्लिश किया जाएगा, यानी कि उस ऑफिस में भी ये चीज़ जो है बता दी जाएगी। Written notice of intention to renew the registration, तो पंजीकरण को रीन्यू करने के इंटेंशन से आपका एक नोटिस भेजा जाएगा, एक सूचना भेजी जाएगी, किसे दी जाएगी, हेड ऑफ डिवीजन को दी जाएगी। One month before period of expiry, registration की एक्सपायर होने से एक मंथ पहले ये जो सूचना होगी वो हेड ऑफ डिवीजन को दी जाएगी। No fee shall be payable for renewal of registration, पंजीकरण के रीन्यूएबल के लिए कोई भी फीस आपको नहीं देनी पड़ेगी। If registration not been duly renewed और कैंसिल, अगर आपकी जो पंजीकरण है वो ड्यूली रिन्यू नहीं होती है या उसको कैंसिल कर दिया जाता है, not accepted at concessional rates of postage for registered newspaper, तो पंजीकृत समाचार पत्र के आप पोस्टिंग के लिए आपको जो छूट मिलती थी चार्जेस में वो नहीं मिलेगी, वो सिर्फ तभी तक मिलेगी जब तक आपकी रजिस्ट्रेशन रहेगी, पंजीकरण रहेगा। उसके बाद है हमारे पास renewal and termination of registration. Application for renewal of registration, पंजीकरण के रिन्यूएबल के लिए जो एप्लीकेशन आप भेजेंगे, रीच the officer concern, वो संबंधित ऑफिसर तक at least one month before date of expiry, expire होने से एक महीना पहले आपकी वो पहुंच जानी चाहिए।
Accompanied by two copies of latest issue, और इसके साथ एप्लीकेशन के साथ आपको दो लेटेस्ट इशू के न्यूज़पेपर भी उसके साथ जो है वो भेजने हैं। Late fees five rupees charge, अगर आपसे पाँच रुपए जो है लेट फीस के रूप में चार्ज किए जाएँगे अगर आप क्या करते हैं application received after last working day of month preceding the last month of period of previous registration, तो आपकी जो पिछली रजिस्ट्रेशन थी उसके लास्ट मंथ से, ठीक है, उस रजिस्ट्रेशन का जब उसकी खत्म हो जाएगी, उस रजिस्ट्रेशन का पंजीकरण का समाप्त होने के पिछले मंथ के लास्ट वर्किंग डे के बाद अगर आपकी एप्लीकेशन जो पहुँचती है तो उसके लिए आपसे पाँच रुपये लेट फीस के रूप में लिए जाएँगे। तो आपको जो एप्लीकेशन है आपकी वो एटलीस्ट वन मंथ, आपकी जब एक्सपायरेशन आ गई है उस रजिस्ट्रेशन की, उससे एक मंथ पहले जो आपकी एप्लीकेशन कंसर्न जो भी ऑफिशियल होगा उस तक पहुँच जानी चाहिए। Renewal in all cases granted only when superintendent, senior superintendent of post office satisfied with conditions clause number 132। तो आपकी जितना भी जब भी रीन्यू किया जाएगा तो वो तभी ग्रांट किया जाएगा अगर सुपरिटेंडेंट या फिर सीनियर सुपरिटेंडेंट इस चीज से सेटिस्फाई हो कि जितनी भी कंडीशंस हमने क्लोज नंबर 132 में पढ़ी है वो सारी फुलफिल वो करता हो। If previous registration expired, अगर आपकी पिछली रजिस्ट्रेशन जो है पंजीकरण जो है एक्सपायर हो जाता है बिफोर रजिस्ट्रेशन is renewed, इससे पहले कि आप नई रजिस्ट्रेशन उसको रीन्यू करवाते हैं, ठीक है, आपकी पिछली रजिस्ट्रेशन जो है वो एक्सपायर हो जाती है। Paper shall be prepaid at book packet rates, तो आपका जो न्यूज़पेपर होगा उसको बुक पैकेट रेट्स के ऊपर प्रीपे किया जाएगा, पूर्व उसका आपको भुगतान करना पड़ेगा। Application received after date of expiry, अगर आपकी जो एप्लीकेशन है वो एक्सपायरी डेट से बाद पहुँचती है तो ट्रीटेड एज फर्स्ट एप्लीकेशन, तो उसको फ्रेश एप्लीकेशन की तरह ट्रीट किया जाएगा, यानी कि जो पहली बार एप्लीकेशन दी जाएगी उसी तरह उसको ट्रीट किया जाएगा। Superintendent, senior superintendent cancel or refuse registration of registered newspaper not fulfil conditions in clause number 140। तो 140 में जितने भी हमने कंडीशंस पढ़ी, शर्तें पढ़ी, अगर उनको फुलफिल नहीं करता है रजिस्टर्ड न्यूज़पेपर तो सुपरिटेंडेंट या फिर सीनियर सुपरिटेंडेंट जो है वो रजिस्ट्रेशन कैंसिल भी कर सकता है और रजिस्ट्रेशन करने के लिए मना भी कर सकता है। Registered newspaper handed at windows of door of post office by proprietor, manager, publisher. तो आपका जो रजिस्टर्ड न्यूज़पेपर है वो आप पोस्ट ऑफिस विंडो के ऊपर या दरवाजे के ऊपर भी दे सकते हैं, ठीक है। मैनेजर, प्रोप्रिएटर या फिर पब्लिशर जो होगा वो पोस्ट ऑफिस में आके भी उसको दे सकता है। Registered newspaper posted in letter boxes, अगर आपका रजिस्टर्ड न्यूज़पेपर जो है वो लेटर बॉक्सेस में पोस्ट किया हुआ पाया जाता है, not admissible to reduce rate of postage for registered newspaper. तो रजिस्टर्ड न्यूज़पेपर के लिए आपको जो भी रिड्यूस रेट के चार्जेस मिलते थे, यानी कि कम चार्जेस आपको जो देने पड़ते थे, वो फिर आपसे पूरे के पूरे लिए जाएँगे। नेक्स्ट है हमारे पास पैकेट्स ऑफ न्यूज़पेपर्स, जो न्यूज़पेपर है उनके packets. Posting of packets containing more than one copy of same issue of registered newspaper. तो यहाँ पे आपको ध्यान रखना है कि आपके किसी भी पैकेट में जो रजिस्टर्ड न्यूज़पेपर पैकेट होगा उसमें जो आपके न्यूज़पेपर रहेंगे वो सेम इशू के होने चाहिए, अलग-अलग इशू के नहीं आप भेज सकते हैं। Must contain copies of same registered newspaper and same date. उसके बाद उनकी जो डेट है वो भी सेम होनी चाहिए, ये नहीं कि आप एक, एक तारीख का भेज रहे हैं दूसरा दो तारीख का भेज रहे हैं, ठीक है। और अलग इशू के नहीं होने चाहिए, सेम इशू के होने चाहिए और सेम डेट के वो होने चाहिए।
Registered newspaper packets shall be posted in same post office on same fixed days in case of single copies of that registered newspaper. तो जहाँ पे आप जैसे सिंगल कॉपी को रजिस्टर्ड न्यूज़पेपर की सिंगल कॉपी को आप पोस्ट करते थे, वैसे ही आप रजिस्टर्ड न्यूज़पेपर के पैकेट्स को भी सेम पोस्ट ऑफिस में, उसके बाद सेम फिक्स्ड डेट्स या फिर डे जो भी होंगे सुपरिटेंडेंट के द्वारा निर्धारित किए होंगे, उनमें आप इसको पोस्ट कर सकते हैं। Shall be addressed to local superintendent of registered newspapers at place of destination. तो देखिए, अब अगर आप सिंगल कॉपी भेज रहे हैं रजिस्टर्ड न्यूज़पेपर की तो उसके ऊपर आप स्पेसिफिक एड्रेसी का नाम तो लिख सकते हैं, लेकिन अगर आप एक पूरा पैकेट भेज रहे हैं रजिस्टर्ड न्यूज़पेपर का तो उसके ऊपर आप पोस्ट ऑफिस उसको खोल के ये तो चेक नहीं कर सकता है कि कौन कौन से एड्रेसी को ये भेजा जाएगा, किसे किसे डिलीवर किया जाएगा। तो आपके जो पैकेट्स होते हैं रजिस्टर्ड न्यूज़पेपर के, ये किसको डिलीवर किए जाते हैं, किनको संबोधित किए जाते हैं, तो आपका गंतव्य कार्यालय पर जो लोकल एजेंट्स होते हैं उनको ये संबोधित किए जाते हैं। फिर ये पूरे का पूरा पैकेट जो है लोकल एजेंट को दिया जाएगा, वो खुद उसको आगे डिस्ट्रीब्यूट कर लेगा। Delivery handed over to addressee और his recognised agent at office of destination. अगर इसके वितरण की बात करें, आपका जो रजिस्टर्ड न्यूज़पेपर का पैकेट होगा ये किसको दिया जाएगा, तो जो भी रिकॉग्नाइज्ड एजेंट होगा उसको हैंड ओवर किया जाएगा, ठीक है, कहाँ पे, ऑफिस ऑफ डेस्टिनेशन में, आपके गंतव्य कार्यालय में। Not delivered at addressee's residence, तो ये प्राप्तकर्ता के निवास स्थान पर जाकर उसको नहीं दिया जाएगा। Proprietor, manager, publisher of registered newspaper shall communicate to office of posting. अब आपका जो भी रजिस्टर्ड न्यूज़पेपर का मालिक होगा, मैनेजर या फिर पब्लिशर जो भी होगा रजिस्टर्ड न्यूज़पेपर का, वो पोस्ट ऑफिस में, ऑफिस ऑफ पोस्टिंग में क्या क्या चीज़ें जो है वो बताएगा, क्या क्या कम्युनिकेट करेगा। ऑफिस ऑफ पोस्टिंग यानी कि जहां से आप आर्टिकल को पोस्ट कर रहे हैं। Name plus address of local agents, तो लोकल एजेंट जो भी होगा उसका नाम और एड्रेस बताएगा कि किसे वो रजिस्टर्ड न्यूज़पेपर का पैकेट जो है वो देना है। उसके बाद है registered at post office, mail office of destination और railway station where delivery will be affected. उसके बाद क्या है हमारे पास, पोस्ट ऑफिस, मेल ऑफिस या जो भी आपका डेस्टिनेशन गंतव्य का डाक कार्यालय होगा या फिर रेलवे स्टेशन जहां पर आपका वितरण का काम किया जाएगा। The addressee agent shall call take delivery of packet at window of post office, mail office और आरएमएस वैन। उसके बाद आपका जो भी एड्रेसी होगा, ठीक है, जिसके लिए भी वो पैकेट भेजा है या फिर एजेंट जो भी होगा उसको बुलाया जाएगा और पोस्ट ऑफिस विंडो पर या फिर मेल ऑफिस आरएमएस वैन की विंडो के ऊपर उसको डिलीवरी जो है, वितरण जो है वो दे दिया जाएगा। Sender of packet containing more than one copy of registered newspaper, तो यहाँ पे पैकेट्स का क्या मतलब है कि आपके ऐसे, अ, अ, पैकेट्स जिसमें आपकी रजिस्टर्ड न्यूज़पेपर की एक से ज्यादा कॉपीज हैं, ठीक है, उसको पैकेट हम कह रहे हैं यहाँ पे। Arrange to indicate on packet to be delivered at window, तो यहाँ पे वो क्या चीज़ को अरेंज करेगा कि इस चीज़ का अरेंजमेंट वो करेगा कि वो पैकेट के ऊपर इस चीज़ को इंडिकेट करे कि to be delivered at window, इसका जो वितरण है वो विंडो पर किया जाएगा।
Places where only post box system is in force, तो ऐसी जगह जहाँ पे सिर्फ पोस्ट बॉक्स सिस्टम है and no delivery at post office window, और आपकी जो पोस्ट ऑफिस विंडो पर डिलीवरी की जाती है वो आपकी सुविधा नहीं है, सिर्फ आपका पोस्ट बॉक्स सिस्टम है। Packets of registered newspaper delivered to local agents of registered newspaper without renting a post office post box. तो यहाँ पे देखिए जो लोकल एजेंट्स होंगे उनको न्यूज़पेपर जो डिलीवर किए जाएँगे, वितरित किए जाएँगे, पैकेट्स जो दिए जाएँगे वो पोस्ट बॉक्स की रेंटिंग के बिना ही दिए जाएँगे, ठीक है। उनको पोस्ट बॉक्स रेंट पर लेने की जरूरत नहीं होगी, उनको ऐसे ही अरेंज उनका किया जाएगा कि अगर विंडो डिलीवरी सिस्टम भी नहीं है तब भी उनके लिए अरेंजमेंट किया जाएगा कि उनको पोस्ट बॉक्स किराए पर ना लेना पड़े और उनके जो भी पैकेट्स हैं रजिस्टर्ड न्यूज़पेपर के उनको डिलीवर वितरित जो है वो कर दिए जाएँ। उसके बाद हमारे पास clause number 144, posting of newspaper without prepayment of postage, बिना पूर्व भुगतान के पत्रों की पोस्टिंग, यानी कि आप उनका पहले भुगतान नहीं करेंगे, भुगतान उनके लिए आप बाद में करेंगे, ठीक है। ऐसे आप रजिस्टर्ड न्यूज़पेपर को जब पोस्ट करना चाहते हैं तो कैसे उसको किया जाएगा, तो यहाँ पे सबसे पहले कंडीशंस हम देख लेते हैं, क्या क्या शर्तें हैं। This scheme only for registered newspaper only, तो ये वाली आपकी जो स्कीम है posting of newspaper without prepayment of postage वाली, तो ये किसके लिए, सिर्फ रजिस्टर्ड न्यूज़पेपर के लिए, साथ में आपकी मैगजीन और पीरियोडिकल्स जो होते हैं, ठीक है, उनके लिए भी साथ में है। Which published at regular intervals not more than 31 days, और ये आपकी जो रजिस्टर्ड न्यूज़पेपर है या आपकी मैगजीन या फिर पीरियोडिकल्स है, ये 31 दिन के अंतराल के भीतर प्रकाशित होने चाहिए। उसके बाद आपका है post more than 500 copies at a time, तो ये वाली पोस्टिंग सुविधा के लिए आपको क्या करना है, एक ही बार में एटलीस्ट 500, कम से कम 500 कॉपीज जो है आपको वो पोस्ट करनी पड़ेंगी। Newspaper carry stamps of 5 paise only, अगर आपके ऐसे न्यूज़पेपर हैं जिनके ऊपर सिर्फ 5 पैसे की स्टैम्प्स हैं, 100 copies posted at a time to avail this facility, तो आपको 100 कॉपीज जो आप पोस्ट करनी पड़ेंगी दिस, इस फैसिलिटी का लाभ लेने के लिए। Proprietor, manager, publisher apply for this facility, तो आपका जो भी म-, अ, इसका मालिक रहेगा न्यूज़पेपर का या फिर मैनेजर या फिर जो पब्लिशर रहेगा, इस फैसिलिटी के लिए अगर वो चाहता है तो वो किसको अप्लाई करेगा, किसको इसके लिए संबोधित करेगा, हेड ऑफ सर्कल को, सीपीएमजी को इस चीज के लिए वो एप्लीकेशन देगा अगर वो इसका लाइसेंस चाहता है। पार्टिकुलर्स टू बी फर्निश्ड, और एप्लीकेशन में उसको कौन कौन सी चीजें जो फर्निश करनी है बतानी है। Average number of average weight of postage payable on single copy of newspaper, तो इस चीज के लिए वो बताएगा कि कितने एवरेज नंबर आर्टिकल्स न्यूज़पेपर के जाएँगे या फिर कितना उनका वेट रहेगा, एवरेज वेट ये बताएगा। फिर उसके बाद postage payable on single copy of newspaper, एक कॉपी जो होगी न्यूज़पेपर की उसका एवरेज वेट कितना हो सकता है, एवरेज उसके नंबर, ठीक है, पैकेट में कितने हो सकते हैं या फिर उसके लिए पोस्टेज चार्जेस वो कितने पे करेगा। Packet containing more than one copy, तो इसके लिए वो एवरेज नंबर, वेट या फिर आपके पोस्टेज चार्जेस ये सारी चीजें बताएगा। टोटल अमाउंट ऑफ एवरेज, और जो भी एवरेज का टोटल अमाउंट निकलेगा, ठीक है, एवरेज जो भी अमाउंट आएगा Postage on all papers posted each time, ठीक है, प्रत्येक टाइम वो जब भी पोस्ट करता है, चाहे वो सिंगल कॉपी करता है या पैकेट करता है, तो कितना एवरेज अमाउंट उसका बनता है, तो ये सारी चीजें वो एप्लीकेशन में साफ साफ बताएगा। Head of circle receipt the application, जब हेड ऑफ सर्कल जो है सीपीएमजी एप्लीकेशन प्राप्त करेगा, calculate approximate total postage payable of a month, तो वो क्या करेगा, वो ऐसे इसके हिसाब से, ठीक है, इस एवरेज के हिसाब से वो इस चीज के लिए मंथली जो भी उसका अप्रोक्सीमेट जो भी पोस्टेज पेएबल चार्जेस बनते हैं उनको वो क्या करेगा, कैलकुलेट करेगा। उसके बाद security deposit amount equal to one month postage, तो देखिए यहाँ पे सिक्योरिटी डिपॉजिट उससे करवाया जाएगा, यानी कि उससे पहले ही पैसे जमा करवा लिए जाएंगे आपका जो भी प्रोप्रिएटर होगा, मैनेजर या फिर पब्लिशर होगा। तो और कितने करवाए जाएंगे, जो भी वो कैलकुलेट करेगा कि एक मंथ के लिए कितने पोस्टेज पेएबल चार्जेस बनते हैं, तो उसी हिसाब से वो पहले ही उसके लिए एक मंथ का निकाल के सिक्योरिटी डिपॉजिट करवा लेगा, क्योंकि अगर वो बाद में चार्जेस वगैरह देने से इनकार करेगा तो कौन देगा वो चार्जेस, तो वो सिक्योरिटी डिपॉजिट से लिए जाएंगे। Deposit in cash post office saving security deposit account, तो यहाँ पे देखिए वो डिपॉजिट कर सकता है कैश में, पोस्ट ऑफिस सेविंग में कर सकता है, या फिर डिपॉजिट अकाउंट में आपका सिक्योरिटी डिपॉजिट अकाउंट होता है उसमें डिपॉजिट कर सकता है। National saving certificate pledge to head of circle, या फिर वो सीपीएमजी को प्लेज करके नेशनल सेविंग सर्टिफिकेट जो है वो खरीद सकता है। Guarantee from SBI bank nationalised by government, या फिर वो गारंटी देगा, कौन देगा, स्टेट बैंक ऑफ इंडिया के द्वारा गारंटी दी जाएगी, या फिर ऐसे बैंक के द्वारा जिसे गवर्नमेंट के द्वारा नेशनलाइज्ड किया गया हो, ठीक है, इनके द्वारा गारंटी देने पर भी ये आपका सिक्योरिटी डिपॉजिट जो है मान लिया जाएगा। Amount of postage due on all posting adjusted twice in a month, तो ये इंपॉर्टेंट है, यहाँ पे आपको ये जरूर ध्यान में रखना है कि जो भी अमाउंट ऑफ पोस्टेज, यानी कि देखिए आपकी फर्स्ट से लेके फिफ्टीन तक मंथ की जो भी आपकी पोस्टिंग रहेगी उसके लिए जो भी आपके चार्जेस बनेंगे, जो भी ड्यू चार्जेस बनेंगे, क्योंकि आप पोस्टिंग के समय वो नहीं देंगे, बाद में आप देंगे तो उनको कब एडजस्ट किया जाएगा, ऑन सिक्सटीन ऑफ मंथ। तो उन एक से लेके पंद्रह तारीख तक आप जितनी भी पोस्टिंग करेंगे उनके लिए जो चार्जेस होंगे उनको कब एडजस्ट किया जाएगा, महीने की सोलह तारीख को, ठीक है, दो बार इसको महीने में एडजस्ट किया जाएगा, एक सोलह तारीख को और फर्स्ट तारीख को। और पहली तारीख को कौन से आपके चार्जेस को एडजस्ट किया जाएगा, जो पोस्टिंग आपने महीने की सोलह तारीख से लेके महीने के एंड तक की है उसको फर्स्ट डे, फर्स्ट तारीख को, मंथ की पहली तारीख को एडजस्ट किया जाएगा। After deposit security amount, security amount को डिपॉजिट करने के बाद licence issued by head of circle, जो हेड ऑफ सर्कल है सीपीएमजी है वो लाइसेंस को इशू कर देगा। न्यूज़पेपर हैंडेड एट और in window of post office और post office on such days date of weeks month specified, ठीक है। उसके बाद जो भी हमारे पास न्यूज़पेपर होगा उसको पोस्ट ऑफिस विंडो पर हैंड ओवर किया जाएगा, ठीक है, कौन से डेज और डेट के ऊपर किया जाएगा, जो भी निर्धारित की होंगी। Licensee should arrange to print, अब जो लाइसेंसी है वो क्या करेगा, वो इस चीज को प्रिंट करने के लिए अरेंजमेंट्स करेगा, आपका न्यूज़पेपर या फिर जो भी पैकेट्स होंगे उनके ऊपर वो इस चीज को प्रिंट करेगा। लाइसेंस नंबर, सबसे पहले लाइसेंस नंबर जो होगा उसको प्रिंट करेगा। उसके बाद वर्ड्स ये वाले रहेंगे, licence to to post without pre payment, तो ये चीज भी उसके ऊपर प्रिंट करने के लिए वो अरेंज करेगा।
बिलो दी रजिस्ट्रेशन नंबर, अब रजिस्ट्रेशन नंबर के नीचे ये वाली चीज रहेगी printed on paper when posted without wrapper, और ये वाली चीज जो आपकी रहेगी इसको पेपर के ऊपर प्रिंट किया जाएगा जब आप इसको बिना रैपर के भेजेंगे, नहीं तो ये चीज जो है रैपर के ऊपर प्रिंट की जाएगी। Renewal of licence at time of renewal of registration, तो जब भी आप पंजीकरण का, का रिन्यू करते हैं उसी समय आप लाइसेंस का रिन्यू भी कर सकते हैं। Application for renewal of licence, तो आप जो एप्लीकेशन भेजेंगे लाइसेंस के रिन्यूअल के लिए made at same time as application for renewal of registration, तो जब आप पंजीकरण के रिन्यूअल के लिए एप्लीकेशन भेजेंगे सेम आप उसी टाइम आपके लाइसेंस के रिन्यूअल के लिए भी एप्लीकेशन जो आप वो भेज देंगे। Newspaper handed over at post office window plus invoice in duplicate, अब जो न्यूज़पेपर हैंड ओवर किए जाएँगे पोस्ट ऑफिस में वो इनवॉइस के साथ किए जाएँगे, और इनवॉइस जो होगी वो डुप्लीकेट में आपकी बनाई जाएगी जिसमें आपकी पोस्टिंग की डिटेल रहेगी। One copy of invoice after comparing entries, ठीक है, एंट्रीज को कंपेयर करने के बाद, ठीक है, आफ्टर कंपेयरिंग एंट्रीज, एंट्रीज को कंपेयर करने के बाद आपकी जो एक इनवॉइस होगी वो वापस कर दी जाएगी पोस्टर को, जो भी आपका सेंडर रहेगा। Duly signed plus date stamp, उसको ड्यूली साइन किया जाएगा और उसके ऊपर डेट स्टैम्प लगा के उसको सेंडर को वापस कर दिया जाएगा। देखिए यहाँ पे दो वो क्या लाएगा, इनवॉइसेस लाएगा जिसमें उसकी डिटेल रहेगी पोस्टिंग की, और उसमें से एक जो होगी उसके ऊपर साइन करके और उसको स्टैंप लगा के सेंडर को वापस कर दिया जाएगा। ऑन बेसिस ऑफ इनवॉइसेस, अब ये जो इनवॉइसेस होंगी इनका यहाँ पे मेन काम शुरू होता है bill prepared by post office और आरएमएस ऑफिसेज। तो देखिए आपके जो प्री पेमेंट ऑफ पोस्टेज वाला यहाँ पे आएगा रजिस्टर्ड न्यूज़पेपर में, इसके लिए जो बिल्स हमने किया कि एक 16 तारीख को, एक पहली तारीख को महीने की ये वाले बिल जो होते हैं इनको एडजस्ट किया जाता है। अब ये बिल किस आधार पर बनाए जाते हैं, तो ये पोस्ट ऑफिस और आरएमएस ऑफिस के द्वारा इनवॉइसेस जो होंगी, ठीक है, ये वाली इनवॉइस जो हमने यहाँ पे की कि वो दो इनवॉइसेस लाएगा, तो इन इनवॉइसेस के आधार पर इन बिल्स को तैयार किया जाता है। And presented by licensee on sixteenth and first of each month, तो ठीक है, उसके बाद आपका ये जो इनवॉइसेस होंगी ये 16 तारीख को और महीने की पहली तारीख को इनको प्रेजेंट किया जाएगा। पेमेंट ऑफ बिल, यहाँ पे ये इंपॉर्टेंट चीज है। अब आपके जो बिल होंगे उनकी पेमेंट कब की जाएगी, अब यहाँ पे आपका ये तो हो जाएगा कि दो महीने में इसको दो बार एडजस्ट किया जाएगा, ठीक है, जो भी ड्यू होंगे आपके दो बार उनको एडजस्ट किया जाएगा, यानी कि इनको इनवॉइसेस के हिसाब से दो बार तैयार किया जाएगा, एक 16 तारीख को और एक 1 तारीख को। Made by licensee at post office indicated in bill within 7 days, तो 7 दिन के भीतर बिल के ऊपर जो भी पोस्ट ऑफिस इंडिकेट किया गया होगा लाइसेंसी को वहां पर बिल का भुगतान करना होगा। और head of circle has the right to cancel licence, नहीं तो हेड ऑफ सर्कल के पास बिल जो आपका लाइसेंस है उसको कैंसिल करने का अधिकार है। In case non payment of bill, अगर बिल का भुगतान नहीं होता है तो ऐसी स्थिति में क्या किया जाएगा, posting of paper without pre payment of postage, तो आपका बिना भुगतान किए हुए जो पेपर्स को पोस्ट किया जाता था बिल इमीडिएटली भी स्टॉप्ड, उसको जल्दी से रोक दिया जाएगा, ठीक है, फिर आपसे चार्जेस लिए जाएंगे तभी उसको भेजा जाएगा, नहीं तो उसको बिना भुगतान किए नहीं भेजा जाएगा।
Licence will be cancelled, licence आपका कैंसिल हो सकता है। Head of circle recover amount due up to that date from, अब आपका उस समय तक जो भी चार्जेस बनते थे, जो भी अमाउंट ड्यू है वो कहाँ से रिकवर करेगा, सिक्योरिटी डिपॉजिट जो उससे करवाया होगा पहले ही एक मंथ के लिए, ठीक है, एक मंथ का अप्रोक्सीमेट जो भी कैलकुलेशन करके सिक्योरिटी डिपॉजिट करवाया होगा वहाँ से वो रिकवर किया जाएगा। Also take step to recover outstanding amount under section 12 Indian post office act 1898। तो 1898 इंडियन पोस्ट ऑफिस एक्ट 1898 के सेक्शन 12 के अनुसार जो भी आउटस्टैंडिंग अमाउंट है उसको रिकवर करने के लिए स्टेप जो है वो हेड ऑफ सर्कल के द्वारा उठाया जा सकता है। Licence on being terminated renewed by head of circle at his discretion. अगर आपका जो लाइसेंस है एक बार टर्मिनेट हो जाएगा तो हेड ऑफ सर्कल उसको अपना विवेक यूज करके रीन्यू कर सकता है, ठीक है, उसकी मर्जी रहेगी कि वो इसको रीन्यू करना चाहता है या नहीं, फिर उसकी अपनी मर्जी के हिसाब से वो करेगा। If at any time security deposit less than the payment for preceding month, तो यहाँ पे देखिए जो सिक्योरिटी डिपॉजिट मान लीजिए पचास रुपए का कराया, लेकिन उस मंथ जो है आपकी पोस्टिंग जो है वो पचास रुपए से ज्यादा हो जाती है। लाइसेंसी कॉल्ड अपॉन, तो ऐसी स्थिति में जो लाइसेंसी होगा उसको बुलाया जाएगा टू इंक्रीज सिक्योरिटी डिपॉजिट, ताकि वो सिक्योरिटी डिपॉजिट को बढ़ा दे। If fails to do so, अगर वो ऐसा करने में असमर्थ है या फेल हो जाता है, head of circle can cancel the licence, तो head of circle CPMG licence को कैंसिल कर सकता है। इफ लाइसेंस इज रिवोकेबल, अगर आपका जो लाइसेंस है वो खंडन करने योग्य है, notice in writing before seven days, यानी कि आपका जो लाइसेंस है वो कैंसिल करने योग्य है, अगर आप ऐसी हरकतें करेंगे, ठीक है, जो लाइसेंसी वो ऐसी हरकत करता है कि उसका लाइसेंस जो वो कैंसिल हो जाना चाहिए, तो उसको नोटिस भेजा जाएगा, उसको सूचना दी जाएगी सात दिन पहले। लेकिन head of circle can do so without assigning any reason, आपका हेड ऑफ सर्कल जो है उसके पास ये अधिकार है कि वो बिना कोई कारण बताए भी इसको कैंसिल कर सकता है, नहीं तो सात दिन पहले जो है नोटिस वो भेजा जाएगा। इफ एनी डिस्प्यूट, ठीक है, अगर कोई भी झगड़ा है, अगर लाइसेंसी कुछ कह रहा है, सुपरिटेंडेंट कुछ कह रहा है, तो ऐसी स्थिति में decision of director general post shall be final, तो ऐसी स्थिति में महानिदेशक डाक जो होंगे उनका निर्णय जो होगा वही फाइनल निर्णय होगा, ठीक है। हेड ऑफ सर्कल को नहीं पूछा जाएगा, सुपरिटेंडेंट को नहीं पूछा जाएगा, डायरेक्ट आपका डायरेक्टर जनरल जो कहेगा वही डिसीजन जो है वो फाइनल रहेगा। नेक्स्ट आते हैं हमारे पास पार्सल्स, तो इनको हम करेंगे नेक्स्ट वीडियो में। आज हम यहीं तक करेंगे, आपका रजिस्टर्ड न्यूज़पेपर यहाँ तक हो जाएगा और ब्लाइंड लिटरेचर पैकेट आज की वीडियो में हो जाएगा। तो ये इंपॉर्टेंट दोनों ही टॉपिक्स हैं आपके, इसलिए अलग इनकी वीडियो पूरी बनी है। तो ब्लाइंड लिटरेचर पैकेट काफी बहुत इंपॉर्टेंट है, वो भी बार बार पूछा जाता है, और रजिस्टर्ड न्यूज़पेपर काफी इंपॉर्टेंट है, ये भी बार बार एग्जाम में यहाँ से क्वेश्चन जो है पूछे जाते हैं। तो आप इनको अच्छे से करेंगे, रजिस्टर्ड न्यूज़पेपर और आपका ब्लाइंड लिटरेचर पैकेट, ठीक है। Thank you.